हमेशा भी और खरे उतरेंगे लगतार बीजे पे ये कहती रही है कि जनता के बीच हम जाते रहे हैं हमेशा बने रहेंगे चाहे सत्ता पे रहें या विपक्ष में लेकि जनता से संपर्ख हम अपना तूटने नहीं देते हैं जनते हैं तो प्रधान मंत्री मोधी मंच पर पहुँच चुके हैं जिनका सभी को बेसबरी से इंतजार था वो पल आ ही गया राज़िपाल से मिले और ये देखिए जनरता का विवादन स्विका करते हुए प्रिया मोधी पूरी फ्रेंट लाइन लीडर्शिप बीजेपी की आपको एक मंच पर नज़र आ रही होगे इस समय चर्थ प्रिया मोथी आपका आपको। मानने राज्यपाल महोदे कारिक्रम आरंब करने के लिए क्या मुझे आपकी अनुमती है महोदे नवनियुक्त मुख्यमंत्री श्री विश्णुदेव साय अपने पज तथा गोपनीता की शपत ग्रहन करने के लिए यहां उपस्थित है निवेदन है कि कृपिया नवनियुक्त मुख्यमंत्री को पज एवं गोपनीता की शपत ग्रहन कराए मैं विश्णू देव साय इस्वर की सपत लेता हूँ कि मैं विधी द्वारा इस्टापित भारत के सविधान के प्रती सची स्रधा और निश्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभूता और अखंता अक्षुन रखूंगा मैं 36 गड़ राज के मुठ्मंत्री के रूप में अपने कर्तबियों का सरधा पुर्वक और सुध अंतरकरन से निर्वहन करूंगा तथा मैं भाय या पक्षवात अनुराग या दोईस के बिना सभी परकार के लोगों के प्रती सविधान और विधी के अनुसार नय करूंगा मैं विशनु देवसाय इस वर की सबत लेता हूँ कि जो विशाय 36 गड़ राज के मुठ्मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथ्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मुठ्मंत्री के रूप में अपने करतबियों के सम्यक निरवहन के लिए ऐसा करना अपेक्षित हो मैं प्रत्यक्ष अथ्वा प्रत्यक्ष रूप से ससुंचित या परगट नहीं करूँगा है थहां प्रत्यक्ष बगल इना प्रत्यAKो बजक्त मरेनेने स्प्रपश यार व् लोगल व ट्वाज यार्व कर दो कर दो कर दो. और यह सीधी तस्पीर हैं आप देख रहे हैं प्रदार मंत्री नरेंद्र मोधी से अभिवादन स्पीकार करते हुए विश्नुदेव साय मुख्य मंत्री पद एवं गोपनीता की शपत ले चुके हैं रितु आज यह एतियास एक दिन श्री अरुण साव अपने पद तथा गोपनीता की शपत ग्रहन करने के लिए यहां उपस्थित हैं निवेदन है कि कृपिया नवनियुक उपमुख्य मंत्री को पद एवं गोपनीता की शपत ग्रहन कराएं मैं अरुण साव इस्वर की सपत लेता हूँ कि मैं विधिद्वारा इस्थापित भारत के समिधान के प्रती सची स्रद्धा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभूता और अखंडता अच्छोन रखूंगा मैं चत्तिर गणराजी के उपमुख्य मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों का स्रद्धा पुर्वक और सोध्ध अंताकरण से निर्वहन करूंगा तथा मैं भय या पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती समिधान और विधी के अनुसार न्याय करूंगा मैं अरुंड साव इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विशय चतिर गणराजी के ओपमुख्य मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को विख्यमंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों के सम्यक निर्वान के लिए ऐसा करना अपेक्षित हो मैं प्रत्यक्ष अथवा आ प्रत्यक्ष रूप से संसुचित या प्रगट नहीं करूंगा तो विश्णु देव साहे देखिए इस वक्त रितु पदेवम गुपनियता की शपत लेने के बाद वो अपचारिक हस्ताक्षर करते हुए तस्वीरें चतिसगड के साइंस कॉलेज मैदान से बेहते खास तस्वीरें ये हैं और अब जो है डेपिटी सीम ने अभी पत की शपत लिए अब इसके बाद भी शपत का सिलसला जारी रहेगा और कुछ मंत्री भी हैं जो पत की शपत लेंगे ये तस्वीरें हम आपको लगातार दिख हा रहे हैं खास तस्वीरें अभिवादन स्वीकार करते हुए हाथ मिलाते हुए ये तस्वीर बेहत खास इतिहास जो है नावनियुक्त उपमुख्य मंत्री श्री विजय शर्मा अपने पद तथा गोपनीता की शपत ग्रहन करने के लिए यहां उपस्थित हैं निवेदन ह है कि कृपिया नवनियुक्त उपमुख्य मंत्री को पद एवं गोपनीता की शपत ग्रहन कराएं मैं मैं विजय शर्मा इश्वर की सपत लेता हूं कि मैं विजिद्वारा इस्थापित भारत के संविधान के प्रती सच्ची स्रद्धा और निश्टा रखूंगा मैं भारत और शुद्ध अंतह करण से निर्वहन करूंगा तथा मैं भै या पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सम्विधान और विधी के अनुसार नियाय करूंगा मैं विजय शर्मा एश्वर की सपत लेता हूँ कि जो विसे 36 गड़ राज्ज के उपमुख्यमंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अत्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब तक के सिवाय जबकि ऐसे उपमुख्यमंत् के लिए ऐसा करना अपिक्षित हो मैं प्रत्यक्ष अत्वा अप्रत्यक्ष रूप से संसूचित या प्रगट नहीं करूंगा आप सुन रहे थे विजय शर्मा को डेपूटे सीम है और पत की शर्पत इन्होंने लिए अरूसाफ ने इससे पहले शर्पत ली और उससे पहले मुख्यमंत्री पत की शर्पत विश्णू देव साई ने ली अब विश्णू राज का विश्णू राज जो है च्छतीस गड ने इसकी शुरुआत हो चुकी है और अब कंधू पर जिम्यदारी जो है बड़ी जिम्यदारी विश्णू साई की उपर भी है विजय शर्मा की उपर भी है अरूसाफ की उपर भी है और साफ तोर से शर्पत भी खाई गई और कहा गया कि जिम्यदारिया मिली है उनका निर जिपाल महोदे, आज की कारेवाही समाप्त घोशित करने के लिए क्या आपकी अनुमती है? महोदे, आज का कारिक्रम समाप्त हुआ. तो आज का कारिक्रम समाप्त हुआ ये खास तस्वीरे शपत रंसमारों की जिसमें दिगज श्रामल होने के लिए पहले जो है विश्रुग देवसाई ने शपत लिए उसके बाद डेपिटे सीम आरोल साफ ने और विजे शर्मा ने शपत ली अपनी पत गुपनियता की शपत और अब जो है राश्रगान की शिरुवात होने जा रही है तो ये तस्वीरें आप देख रहे हैं कारिक्रम का समापन हो चुका है और आपको दिखा रहे हैं तस्वीरें कारिक्रम का समापन राजिपाल विश्व भूशन हरी चंदन की अनुमती के साथ रितू ये कारक्रम अब समापन हो रहा है और मंच पर आप देख सकते हैं वो सभी तमाम बड़े चेहरे जो के आज इस कारक्रम में आए जिसमें प्रदान मंतरी नरेंद्र मोदी नज़र आ रहे हैं आपको उनके साथ ही राजिपाल विश्व भूशन हरी चंदन नज़र आ रहे हैं मद्यप्रदेश के बाद अब 36 गड़ में भी यहां कारक्रम संपन हो गया है और प्रदान मंतरी और राजिपाल बाचीत करते हुए कारक्रम के समापन के बाद यहां पर एक बार फिर देखे मंच पर बैठने का या वहां पर रुकने का इशारा कर रहे हैं आज जो तस्वीरें हैं बहत खास भव्य कारिक्रम और भव्य तैयारियां आज के कारिक्रम को लेकर के प्रिधान मंतरी भी पहुंचे दिगज भी पहुंचे और कयास जो है लगाए जा रहे थे कि शायद कई मंतरियों को आज शपत भी दिलाई जाए अलाकि उसे होल्ड किया और ये मंच इसलिए भी खास रहे तो आप देखे तस्वीरों में आमोमन ऐसा कम ही देखने को मिलता है निवर्तमान मुख्यमंतरी भुपेश बगेल वहां मंच पर बैठे हुए नजर आए और आपको तस्वीरें हम दिखा रहे हैं अभी जो तरह से ये जो कारक्रम है रंबा इंतजार यहाँ पर करना पड़ा और अब चुनाव होने के बाद ये नई सरकार का गठन हुआ है मुख्यमंतरी विश्णुदेव साय उप्राइब